तो शहद का सिस्टम पर अलग अलग तरह का असर होता है। कच्चे शहद का एक तरह का असर होता है। अगर इसे ठंडे पानी के साथ लिया जाए तो अलग असर होता है। अगर इसे हल्के गर्म पानी के साथ लिया जाए तो अलग असर होता है। हम इसे हल्के गर्म पानी में लेते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि सिस्टम खुल जाए। अगर आप इसे उबलते पानी में डालते हैं तो शहद का कुछ हिस्सा जहरीला हो जाएगा। तो आपको इसे कभी उबलते पानी में नहीं डालना चाहिए या आपको शहद को पकाना नहीं चाहिए। मुझे पता है कि पश्चिमी समाज में लोग हनी केक वगैरह बना रहे हैं, वो इसे पका रहे हैं। अगर ये एक तापमान को पार कर जाता है तो शहद जहरीला हो जाएगा। तो इसे एक ऐसे तापमान में पीना चाहिए जो पीने लायक हो।